व्रत के लिए खास मोतियों वाली खीर हाँ मोतियों वाली, क्योंकि ये साबूदाना जिस तरह से खीर में जा रहे हैं ना, बिल्कुल ऐसे लग रहा है मोती टपक रहे हैं। इतनी बढ़िया, स्वादिष्ट ऐसी ये खीर बनकर तैयार हो जाती है। Multi Kitchen Pune स्पेशल ये रेसिपी ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए। इस खीर की खास बात है, साबूदाना बिल्कुल चिपचिपे नहीं होंगे। ये खीर बनाते वक्त खास ध्यान रखा गया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Multi Kitchen Pune में मैं स्मिता मागाड़े आप सबका स्वागत करती हूँ। साबूदाना की खीर बनाने के लिए यहाँ सबसे पहले लेंगे आधा कप या आधा कटोरी साबूदाना। साबूदाना लेने के बाद मोस्ट इम्पॉर्टेंट टिप है, इसे तीन से चार बार हम अच्छी तरह पानी से धो लेंगे ताकि इसके अंदर का जो स्टार्च है वो पूरा निकल जाए और ये पाचन के लिए बिल्कुल हल्का बने, हेल्दी बने, इसलिए इसे धोना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं ये स्टार्च वाला पानी, फिर से इसे हम धो लेंगे अच्छी तरह। आप फिर देखिए ये स्टार्च वाला पानी कितना निकलता है, इसलिए इसे तीन से चार बार पानी से धोना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। धोकर ये तैयार है भीगने के लिए। अभी हम इसमें डाल देंगे पानी। हमने आधा कप पानी लिया था तो बस इसमें आधे से आधा पानी डाल देना है। वन फोर्थ कप पानी डाल दिया है। इसे रात भर के लिए या एक घंटे के लिए भीगने देंगे। मैंने यहाँ इसे रात भर भिगाया था, आप एक घंटे के लिए भी भिगा सकते हैं। ये देखिए कितने महीने ऐसे साबूदाना बनकर तैयार है। अभी हम बना लेते हैं खीर। खीर बनाने के लिए सबसे पहले पैन में डाल दिया है घी, दो टीस्पून इसमें डाल देंगे काजू बादाम। आप किशमिश भी यूज़ कर सकते हैं और इसे हल्के से पिंकिश कलर में भून लेंगे। तैयार है फ्राई होके ड्राई फ्रूट्स, इसे निकाल देंगे डिश में। दूध लिया है खीर बनाने के लिए। दूध यहाँ मैंने आधा लीटर लिया है। आधा लीटर दूध को अच्छी तरह गर्म कर लेंगे। इसमें उबाल आना चाहिए और मलाई भी आनी चाहिए। जो हमने घी में ड्राई फ्रूट फ्राई किए थे वही वाला घी इसमें डाल देंगे। घी डालने से और बढ़िया स्वाद आता है और घी की वजह से कलर भी बढ़िया आता है। और आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हुए हैं, दूध थोड़ा सा रिड्यूस हुआ है। जो साइड में जो मलाई आती है ना उसे भी हम निकालते जाएँगे और इसमें डाल देंगे केसर की कलियाँ। थोड़ी थोड़ी केसर की कलियाँ डालने के बाद इसे फिर से एक सेकेंड के लिए मिक्स कर देंगे ताकि केसर का कलर भी दूध में उतर आए और खीर बढ़िया बने। आप देख सकते हैं कलर किस तरह से आया है और दूध थोड़ा रिड्यूस हुआ है। पाँच मिनट हुए हैं टोटल। अभी इसके साइड में जो मलाई आई है ना, ये पूरी निकालते जाएँगे ताकि खीर हमारी रबड़ी की तरह लगे। बहुत ही बढ़िया कलर आया है। अभी आप साबूदाना देख सकते हैं, साबूदानों को मैंने रख दिया था एक आधे घंटे के लिए फ्रिज में। जब ये भीग के तैयार हुए, आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखना है ताकि जब हम खीर बनाए ना तो साबूदाने बिल्कुल खिले खिले लगे, खिले खिले बने, खीर में बिल्कुल चिपके ना, मुंह में भी नहीं चिपकेंगे। इसलिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है साबूदाना को भीगने के बाद आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। और यहाँ दूध रिड्यूस होके तैयार है, आप कलर देख सकते हैं कितना गाढ़ा बना है। ये अभी इसी दौरान चीनी भी हमारी पिघल गई है। इसी दौरान हम इसमें डाल देंगे साबूदाना जो हमने फ्रिज से बाहर निकाले हैं और अच्छी तरह पाँच मिनट के लिए साबूदाने को पकने देंगे ताकि साबूदाना जब मुंह में आए ना, ऐसे लगे मोती मुंह में आ रहे हैं और बिल्कुल चिपकेंगे नहीं। ये गारंटी है Multi Kitchen Pune की, इसलिए इसे फ्रिज में रखना आधे घंटे के लिए भीगने के बाद बहुत ज़रूरी है। अभी पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं साबूदाना पूरी तरह पक गए हैं, अच्छी तरह पक गए हैं, जैसे मोती है ना, मोती ऊपर आए हैं दूध में, ऐसे लग रहे हैं। तो अभी ये सर्विंग के लिए तैयार है साबूदाना की खीर, व्रत के लिए खास, शिवरात्रि के लिए खास। आप देख सकते हैं बनकर तैयार है साबूदाना की खीर, कितनी गाढ़ी बनी है, बहुत ही बढ़िया कलर आता है ड्राई फ्रूट्स के साथ, बहुत ही बढ़िया। देखिए किस तरह से ये गाढ़ी बनी है। अभी हम इसे सर्व करेंगे सर्विंग प्लेट में। साबूदाना भीगने की वजह से ये पाचन के लिए भी हल्की होती है। खीर खाने के लिए आप देख सकते हैं किस तरह से ये खीर जैसे मोती टपक रहे हैं, खीर में ऐसे लग रहा है मोतियों वाली ये खीर बनकर तैयार है। खास Multi Kitchen Pune स्पेशल। इस चैनल को आप पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूर ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को क्लिक कीजिए ताकि वीडियो की नई नई नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। वीडियो ज़रूर ज़रूर पूरा देखिए और वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक कीजिए। कमेंट में लिखिए कि अगली रेसिपी कौन सी चाहिए। ज़रूर कमेंट में ये भी लिखिए कि ये रेसिपी कैसी बनी। खाते रहिए, खुश रहिए।